Dosto Aaj के इस video में हम बात करेंगे कंबाइंड ग्रेजुएशन लेवल एग्जामिनेशन 2023 के बारे में, यानी SSC CGL का फॉर्म आप कैसे भरेंगे, जिसकी कंप्लीट प्रोसेस इस video में लाइव दिखाई जाएगी। आपको बता दें SSC CGL का ऑनलाइन आवेदन होने की जो प्रक्रिया है 3 अप्रैल 2023 से शुरू हुई है और इसका अंतिम तिथि जो रखी गई है 3 मई 2023 रखी गई है। इसमें बात करें जो भी कैंडिडेट पेमेंट करेंगे, पेमेंट का भी अंतिम तिथि निर्धारित हो चुकी है कि आपको जो है लास्ट तिथि से एक दिन बाद आपको पेमेंट क्लियर कर लेनी होगी। अगर किसी को फॉर्म भरने में किसी भी प्रकार की कोई मिस्टेक होती है तो करेक्शन के लिए पोर्टल खोले जाएंगे, जो कि आपको बताया गया कि 7 मई 2023 से 8 मई 2023 तक रहेगी। बात करें यहाँ पर आपकी जो एग्जाम की शेड्यूल है, टेंटेटिव डेट भी आ चुकी है, जुलाई 2023 में आपकी एग्जाम भी होने वाली है। तो कैसे इसके लिए आपको फॉर्म भरना है, कौन कैंडिडेट फॉर्म भर पाएंगे, उसकी सारी जानकारी आपको हम इस video में बताएंगे। साथ ही साथ आपको फॉर्म भरकर भी आपको दिखाएंगे। आपको क्लियर पहले कर दें, ये जो फॉर्म है ग्रेजुएशन लेवल वाले जो छात्र छात्राएं होते हैं उनके लिए निकाली जाती है सीजीएल का, तो इसके लिए न्यूनतम क्वालिफिकेशन आपकी स्नातक होनी चाहिए। पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी हमारे official website online update S T M dot in पे आएंगे, लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में आपको मिल जाएगा SSC CGL online form 2023, जिस पर क्लिक करके आप पूरी जानकारी पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ एग्जाम का जो भी सिलेबस है, सिलेक्शन प्रोसेस है, डॉक्यूमेंट है, उसकी जानकारी आप देख सकते हैं। और डायरेक्ट यहीं पर आपको अप्लाई का भी लिंक मिलता है, ऑनलाइन अप्लाई यहीं से कर सकते हैं। पहले आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है, फिर लॉगिन करना है, या नहीं तो आप एसएससी के आधिकारिक Website पर भी आकर यहीं पे आप देखेंगे तो आपको नोटिफिकेशन इसका मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आप इसका डिटेल नोटिफिकेशन रीड आउट करेंगे। अगर आप अप्लीकेबल है इस बहाली के लिए तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। हम आपको पहले क्लियर कर दें कि अगर आपने इससे पहले कभी भी एसएससी का कोई भी फॉर्म भरा था, जैसे SSC MTS, SSC CGL, SSC CHSL, ऐसे कई सारे पोस्ट के लिए जो है एसएससी अलग अलग समय पे बहाली लाती है, तो इसके लिए अगर आपने अप्लाई किया होगा तो डायरेक्ट आपको क्या करना, अपना जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है इस बॉक्स में डालना है, जो पासवर्ड आपका होगा उसको डालकर इस कैप्चा को डालकर यहाँ पर और डायरेक्ट आप लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पहली बार एसएससी का फॉर्म भरने जा रहे हैं तो आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है न्यू यूजर रजिस्टर नाउ का। अगर मान लीजिए आप पहले से भरे हुए हैं, आपको पासवर्ड नहीं पता, तो फॉरगेट पासवर्ड का भी विकल्प मिलता है, जिस पर क्लिक करके आप भर सकते हैं। बात करते हैं अगर आप नए कैंडिडेट हैं तो कैसे पंजीकरण करेंगे, तो इसके लिए आपको इस वाले विकल्प पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, जहां पर आपसे बोला जाता है कि आपके पास आधार कार्ड है तो यहां पर एस करेंगे, अपना आधार नंबर डालेंगे, आधार नंबर को कंफर्म करेंगे। आपका जो नाम होगा क्लियर बताया जा रहा है कि मैट्रिकुलेशन का जो आपकी मार्कशीट होगी उसके अनुसार डालेंगे। अगर मार्कशीट में किसी भी प्रकार के श्री, श्रीमती, मिस्टर, एमआरएस डॉक्टर प्रोफेसर नहीं लगा है तो इस डिटेल को आपको नहीं डालना है, सिर्फ नाम आपको मेंशन करना है, उसी डिटेल को दोबारा डालना है। एसएससी का जब भी आप कोई भी फॉर्म भरेंगे तो यहाँ पर हर डिटेल को आपको कंफर्म करने के लिए बोला जाता है, वेरीफाई करने के लिए बोला जाता है, तो उन डिटेल को आपको दो बार फिल करना होगा। अगर आपने कभी भी नाम चेंज किया है तो एस करेंगे, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। फादर नेम डालेंगे, फादर नेम को कंफर्म करेंगे, मदर नेम डालेंगे, मदर नेम को कंफर्म करेंगे और ये सभी नाम आपको मैट्रिक के मार्कशीट के बेस पे ही डालना है। अपना जन्म तिथि के लिए कैलेंडर मिल जाता है, यहाँ से आप अपने ईयर को जो है चेंज कर सकते हैं अपने अनुसार। जो भी आपका ईयर होगा उसको सिलेक्ट करेंगे, जो मंथ होगा उसको सिलेक्ट करेंगे और डेट को सिलेक्ट करेंगे, फिर इसको कंफर्म करेंगे। और यहाँ पर बोला जाता है कि मैट्रिकुलेशन के डिटेल आपसे बोली जाती है, जैसे मैट्रिकुलेशन आपने किस बोर्ड से पास आउट किया है उस बोर्ड का नाम डालेंगे, साथ ही उस बोर्ड को दोबारा से कंफर्म करेंगे और यहाँ पर देखेंगे आपसे रोल नंबर पूछा जाता है, रोल नंबर डालेंगे, उसको कंफर्म करना है किस साल आपने पास आउट किया है। पासिंग ईयर को आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, पासिंग ईयर को कंफर्म करेंगे, अपना जेंडर डालेंगे, मेल है फीमेल है उसको कंफर्म करेंगे। यहाँ पर देखेंगे लेवल ऑफ एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पूछी जाती है, तो इसका मतलब ये है कि आपकी जो लेवल है कहाँ तक है, आप हाईएस्ट कहाँ तक पढ़े हुए हैं उसकी जानकारी आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। नीचे आएंगे, मोबाइल नंबर डालना है उसको कंफर्म करेंगे, फिर आपको जो ईमेल आईडी है उसको डालेंगे, उसके वेरीफाई के लिए एक बार फिर से डालना है। और यहाँ पर बोली जाती है कि आपका राज्य कौन सा है, उस राज्य को सिलेक्ट करेंगे और डिटेल को सेव करेंगे। उसके बाद कुछ एडिशनल डिटेल, आपका कैटेगरी पूछी जाएगी, नेशनलिटी सिलेक्ट करना है, आपके शरीर में किसी भी प्रकार के कोई कटा का निशान हो सकता है या कोई भी निशान हो सकता है उसकी जानकारी देंगे, अन्यथा नो मार्क्स आप लिख सकते नहीं है तो। अगर आप डिसेबल पर्सन है तो एस करेंगे, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे, एस करेंगे तो उसकी जानकारी देना है कि किस प्रकार के आप डिसेबल है। यहाँ पर आपका जो भी एड्रेस होगा एड्रेस को आप मेंशन करेंगे, स्टेट मेंशन करेंगे, साथ ही डिस्ट्रिक्ट को मेंशन करेंगे, पिन कोड डालेंगे। अगर आपका कॉरस्पॉन्डेंस परमानेंट दोनों सेम है तो टिक करेंगे, ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर डिटेल को सेव करेंगे। अब आपको डिक्लेरेशन देना है, यहाँ पर टिक करना है, एक ऑप्शन फाइनल सबमिट का मिलता है जिस पर क्लिक करेंगे। आपके नंबर और ईमेल पे दोनों पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी को डालकर इसको वेरीफाई करेंगे और आपका पंजीकरण प्रक्रिया पूरा होता है। अब उसके बाद डायरेक्ट इसी Website पे आएंगे, लॉगिन वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो लॉगिन वाले विकल्प पर जैसे ही आप आते हैं तो आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर अभी मिला होगा उसको डालेंगे, उस पासवर्ड को डालेंगे, उसके बाद इस कैप्चा कोड को डालेंगे और डायरेक्ट आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद उस पासवर्ड को आप चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप पहले से ही रजिस्ट्रेशन किए हुए हैं तो डायरेक्ट अपना पुराने रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड, कैप्चा को डालकर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आता है। अगर आप पहले से ही पंजीकरण किए हुए थे और आप चाहते हैं इसमें किसी भी प्रकार की रजिस्ट्रेशन में अपडेट करना तो एक ऑप्शन यहाँ पर मिलता है मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन का। सिंपली क्या करेंगे, इस वाले विकल्प पर आप क्लिक करेंगे और जो जानकारी आपको लगता है जो कुछ चेंज हुई है, जैसे आपकी क्वालिफिकेशन हो सकता है या और भी कोई डिटेल हो सकता है जिससे आप यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। और नीचे में ऑप्शन मिलता है सेव का, जिस पर क्लिक करके आप डिटेल को अपडेट कर सकते हैं।
अब बात करते हैं इसका फॉर्म फिलअप के बारे में। तो यहाँ पर देखेंगे आपको मिलेगा सी एच एस एल का फॉर्म भरने के लिए एक ऑप्शन अप्लाई का, जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ जानकारी आपका पहले से ही फिलअप रहता है। सिंपली आपको 15 नंबर कॉलम से डिटेल भरना है, स्टार्ट होता है। सबसे पहले प्रेफरेंस एग्जामिनेशन सेंटर का देना होता है कि आप कहाँ एग्जाम देना पसंद करेंगे, वो तीन सेंटर आपको यहाँ से क्या करना है, सेलेक्ट कर लेना है। नीचे आएंगे, बोला जाता है कि अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आप यहाँ पर एस करेंगे, अन्यथा नो पे क्लिक करेंगे तो ये डिटेल आपको डालने की आवश्यकता नहीं होगी। अब यहाँ पर बोला जाता है कि फिजिकल लिमिटेशन है, और जो कि बताया गया कि नोटिफिकेशन में आप देखेंगे पारा आपको बताया गया कि 7.2 और 7.3 में बताई गई। इसके लिए अगर आपको अधिक समय चाहिए तो आप यहाँ पर एस कर सकते हैं, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे। ये मोस्टली केस में जो फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट होंगे, जिनको लिखने में समस्या हो रही होगी, उनके लिए ये ऑप्शन है। अब यहाँ पर देखेंगे बोला जाता है अठारह नंबर में कि क्या आप जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो इसके लिए समझना होगा कि इस पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन क्या है। तो नोटिफिकेशन को जब आप डाउनलोड करेंगे और देखेंगे, अब यहाँ पर देखिए जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर के लिए जो क्वालिफिकेशन आपको मांगी गई बैचलर डिग्री होनी चाहिए। और यहाँ पर बताया गया है कि आपको ये जो होनी चाहिए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए और कम से कम साठ प्रतिशत मार्क्स होनी चाहिए आपको यहाँ पर मैथमेटिक्स में एट टेन प्लस टू में। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा भी यहाँ पर बताया गया कि ये क्वालिफिकेशन आपको पूरा करना होगा। तो इस प्रकार की अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर नहीं है तो सिंपली यहाँ पर नो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर के लिए जो कि आपको बताया गया कि इसके लिए अगर आप एलिजिबल है तो यहाँ पर अगर यस नो करेंगे तो ये जानकारी अपने हाईलाइट हट जाएगा। फिर उसी प्रकार देखेंगे आपको यहाँ पर भी पूछा जाता है। अब यहाँ पर बोला जाता है कि क्या आप अप्लाई करना चाहते हैं स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड टू के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे। तो इसकी भी जानकारी आप नोटिफिकेशन में देखेंगे तो इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन है आपको यहाँ पर मेंशन हो जाएगी। ग्यारह नंबर पेज में इसकी जानकारी आपको दे दी गई है। तो नहीं है तो सिंपली आप क्या करेंगे, इस के लिए आप यहाँ पर नो पे क्लिक करेंगे, डिटेल आपको नहीं डालना होगा। एज में रिलैक्सेशन आपको चाहिए, छूट चाहिए तो आप यहाँ पर एस करेंगे, अगर नहीं चाहिए तो नो पे क्लिक करेंगे। अब एज रिलैक्सेशन की भी जानकारी नोटिफिकेशन में देखेंगे। अब जैसे देखिए एज में भी टर्म एंड कंडीशन रखी जाती है कि किसके लिए कितना एज है। अगर आपका ये एज जो है अधिक हो चुका है तो आप देख सकते हैं अपने कैटेगरी के अनुसार, जैसे एस सी एस टी से आते होंगे तो आपको पाँच साल का रिलैक्सेशन मिलता है, ओबीसी का तीन साल है, तो इसी प्रकार फिजिकल हैंडीकैप के दस साल है, तो आप देख लेंगे अपने अनुसार। अगर आपको चाहिए तब एस करेंगे, और नहीं चाहिए तो सिंपली नो पे क्लिक करेंगे, डिटेल नहीं डालनी होगी। यहाँ पर देखिए हाईएस्ट क्वालिफिकेशन पूछी जाती है कि आपकी जो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है कहाँ तक है। तो यहाँ पर देखेंगे काफ़ी सारे ऑप्शन है, आप अपने अनुसार जो भी आपका क्वालिफिकेशन हाईएस्ट होगा उसको सेलेक्ट करेंगे। तो हो सकता है आप ग्रेजुएशन के अलावा भी कोई अन्य इसके इक्विवेलेंट में कोई कोर्स किया है तो ये ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप मिनिमम अगर आप सिर्फ ग्रेजुएशन किए हुए हैं तो ग्रेजुएशन को ही सेलेक्ट करेंगे। नीचे देखेंगे आपसे पूछी जाती है कि आपकी जो स्टेटस है क्या है, जो कि ग्रेजुएशन की जानकारी होगी, ये पास है कि अपियरिंग है उसकी जानकारी देंगे। पासिंग ईयर आप बताएंगे कब पास किए हैं, किस जो स्टेट से आपने किया है उसकी जानकारी देंगे, बोर्ड का नाम, रोल नंबर, परसेंटेज आप बताएंगे। फिर नीचे आएंगे अपनी जो इन्फॉर्मेशन के अन्य जॉब के लिए अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो एस करेंगे, अन्यथा नो वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे और कुछ एड्रेस आपका पहले से ही मेंशन होगी। अब फोटो में कोई डेट मेंशन होना ज़रूरी नहीं है, इस चीज़ को ध्यान रखिए। फोटो आपका 3 जनवरी दो हज़ार बाईस तेईस के बाद की होनी चाहिए। साइज आपका जो होगा अब 20 से 50 के बी में होगा और फोटो का जो फॉर्मेट बताया गया कि इस प्रकार की जो फोटो है एक्सेप्टेबल होगा, बाकी ये सब जो फोटो है ये एक्सेप्टेबल नहीं है। तो कोशिश करें इसी प्रकार का फोटो आपको डालना है, सिग्नेचर डालना है और आपको यहाँ पर बताना है कि फ़ोटो जो है आपका 3 जनवरी 2023 के बाद का है तो यहाँ पर यस करेंगे, अगर उससे पहले का है तो नो करेंगे। हमेशा ऐसे ही करेंगे। नीचे आना है, डिक्लेरेशन आपको देना है, इस कैप्चा कोड को डालना है और प्रीव्यू पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए आपके सामने आपका जो भी डिटेल है वो वेरीफाई के लिए आता है, इसको मिलान करेंगे प्रीव्यू में। कोई डिटेल गलत है तो अभी एडिट मॉडिफाई का ऑप्शन है, अगर सही है तो सबमिट पे क्लिक करेंगे। बोला जाता है कि आप फाइनल सबमिट करना चाहते हैं, ओके पे क्लिक करेंगे। अब अगर आपका पेमेंट नहीं लगता तो डायरेक्ट आप इसका प्रिंट ले सकते हैं। अगर आपका प्रिंट पेमेंट लगता है तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना है, करेंगे। जैसे यहाँ पर ऑनलाइन ऑफलाइन है तो आप ऑनलाइन को चुनेंगे और यहाँ पर भी ऑप्शन मिल जाता है कि अलग अलग माध्यम है जिससे आप पेमेंट को कर कर आप इसका जो प्रिंट है निकाल कर अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। जैसे यहाँ पर देखेंगे आपका पेमेंट सक्सेस होगा और इसका जो प्रिंट है आपके सामने आ जाएगा, जिसको आप यहाँ से संभाल कर रख सकते हैं। नोटिफिकेशन के अनुसार आपका जो एग्ज़ाम का जो डेट है जुलाई 2023 में ही है, तो अभी से आप प्रिपरेशन में लगे रहें ताकि आपका सिलेक्शन इसमें हो सके। वीडियो कैसा लगा अपना राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और कोई डाउट भी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।